Festival season is here, so is the ICICI Bank credit card limit increase offer. जैसे कि आपको पता है कि time to time ICICI bank अपने credit card पे लिमिट इंक्रीज़ का offer and card upgrade का ऑफ़र देते रहते हैं। बट एक स्पेसिफिक टाइम होता है जहाँ पे सबसे ज़्यादा credit card limit increase के ऑफर्स दिए जाते हैं एंड वो है फेस्टिवल सीज़न शुरू होने से पहले। अब जो मोस्टली जितने भी बड़े त्यौहार हैं वो सब आने वाले हैं। आपकी स्पेंडिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए ये लिमिट इंक्रीज़ का ऑफ़र दिया जाता है। मोस्टली लोगों को credit card limit increase का ऑफ़र मिलना शुरू हो गया है। कई कई लाख रुपए तक उनकी लिमिट इंक्रीज़ कर दी जा रही है। जिनकी काफ़ी टाइम से इंक्रीज़ नहीं हुई थी उनको भी मिल रहा है, बट कुछ अभी भी ऐसे रह जाएंगे जिनको नहीं मिलेगा। जैसे एक हमारे भाई हैं, वो हर वीडियो पे बताते हैं कि हर किसी को नहीं मिलता लक्ष्मण, तो उसको भी नहीं मिला इस बार। तो बहुत सारे लोग हैं जिनको ये ऑफ़र आ रहा है एंड कुछ कुछ लोग हैं जिनको ये ऑफ़र नहीं मिल रहा है। अपनी लिमिट बढ़ाने के लिए आपको जाना है आई मोबाइल ऐप में। आपको वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा कार्ड्स एंड फॉरेक्स का। जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके क्रेडिट कार्ड्स की लिस्ट आ जाती है, फिर आपको उस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको जो मैनेज सेटिंग्स वाला एक ऑप्शन होता है उस पर क्लिक करना होगा एंड फिर नीचे मिल जाएगा आपको मैनेज क्रेडिट लिमिट का ऑप्शन। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपके लिए अवेलेबल जो क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ का ऑफर है वहाँ पे आपको दिखा दिया जाएगा। सिर्फ आई मोबाइल ऐप में ही नहीं, आप नेट बैंकिंग में जाके भी इस ऑप्शन को सर्च कर सकते हैं। वहाँ पे भी आपको सेम प्रोसीजर फॉलो करना होगा। इवेंचुअली आपको अपने क्रेडिट कार्ड पे जाना है और उसकी जो क्रेडिट लिमिट का मैनेजमेंट होता है उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ का ऑफर मिल जाएगा। तो आप सिंपली इस छोटे से प्रोसीजर से अपने क्रेडिट कार्ड की लिमिट इंक्रीज़ कर सकते हैं। एंड वहीं पे आपको credit card upgrade का ऑफर भी दिखाता है। अगर वहाँ पे आप चेक करेंगे तो आपके लिए अवेलेबल जो क्रेडिट कार्ड ऑफर्स हैं वो दिखा दिया जाएगा। एंड इस टाइम पे ICICI bank का जो कोरल credit card है वो रुपे नेटवर्क वाला लाइफ टाइम फ्री मिल रहा है। कोई ज्वाइनिंग, कोई एनुअल फ़ी नहीं देना होता एंड आपका जो एग्जिस्टिंग कार्ड है उसके साथ वो लिमिट इन शेयर करेगा। तो ये भी आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा। अगर आपको वहाँ पे कोरल credit card का अपग्रेड मिले तो ये लाइफ टाइम फ्री आपको फिजिकल एंड वर्चुअल कार्ड दोनों मिलेगा। एंड रुपे नेटवर्क पे होगा तो आप इजीली उससे यूपीआई पेमेंट्स भी कर पाएंगे। तो ये दो तरीके के ऑफर्स हैं जो आप इस टाइम अपने आई मोबाइल ऐप में जाके चेक कर सकते हैं। एंड बहुत सारे लोगों को लिमिट इंक्रीज़ का ऑफर मिल रहा है एंड बहुत ही सारे लोगों को जो ये ICICI coral credit card का अपग्रेड ऑफर भी मिल रहा है। अगर आप अपना credit card upgrade करते हैं तो डरिएगा मत, आप जिस एग्जिस्टिंग क्रेडिट कार्ड पे उस कार्ड को अपग्रेड करेंगे वो दोनों ही कार्ड काम करते रहेंगे। अपग्रेड करने से आपका एग्जिस्टिंग कार्ड बंद नहीं होगा, बस दोनों कार्ड जो है सेम लिमिट शेयर करेंगे, दोनों का लिमिट एक होगा। एंड अगर आप फ्यूचर में चाहते हैं उनमें से कोई भी credit card बंद करना तो आप उसको कर सकते हैं, इससे दूसरे पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। तो जिन जिन लोगों को ये credit card limit increase का ऑफर एंड कार्ड अपग्रेड का ऑफर मिल चुका है और जिन्होंने अवेल कर लिया है, जो अब जाके चेक करेंगे एंड उनको ये अपग्रेड और लिमिट इंक्रीज़ का ऑफर मिलेगा।
तो वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आके बताइएगा कि आपका कौन सा कार्ड लिया या कितना लिमिट इंक्रीज़ हुआ, ताकि और लोगों को भी इससे हेल्प मिल सके। तो फेस्टिवल सीज़न में बेसिकली ICICI bank तो हमेशा क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ का ऑफर देते हैं। रीज़न वही है, फेस्टिवल सीज़न है, आप स्पेंड ज़्यादा कर रहे हैं, ये बैंक चाहता है तो आपको वो ल्योर करता है एक्स्ट्रा क्रेडिट लिमिट दे के। बट हमारी क्रेडिट कार्ड कम्युनिटी वाले बड़े स्मार्ट हैं, वो क्रेडिट लिमिट तो बढ़ा लेते हैं पर उसको यूज़ नहीं करते। बस उनकी खुशी इस चीज़ में क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ हो गई। एंड जिन लोगों की लिमिट काफ़ी काफ़ी लंबे लंबे टाइम से इंक्रीज़ नहीं हो रही, उनको एक टिप देना चाहूँगा। एक्चुअली आप लोग बताते हैं कि चार साल से नहीं, पाँच साल से नहीं, उसके पीछे का रीज़न होता है जब आप अपना बैंक अकाउंट ओपन कराते हैं जिसमें वो क्रेडिट कार्ड है, तो आप वहाँ पे कई बार मेंशन कर देते हैं कि आप एक स्टूडेंट हैं, या फिर आपने कोई अगर जॉब प्रोफाइल वहाँ पे मेंशन किया होता है तो वो थोड़ा सा लो ग्रेड का होता है, और अब आप जो है स्टूडेंट नहीं है, आप एम्प्लॉयड हैं, या फिर आपका जो सैलरी का या आपका जॉब जो है वो आपने अपग्रेड कर लिया है, तो ये भी एक इम्पैक्ट आपके limit increase offer and card upgrade offer पे पड़ता है। अगर फ्यूचर में आप अपना जो जॉब स्टेटस है या फिर एम्प्लॉयमेंट स्टेटस अपने बैंकिंग रिकॉर्ड्स में अपडेट कर देते हैं तो इसके बाद आपको ऑफर्स आने लगते हैं। रीज़न बीइंग क्योंकि मैंने ऐसा किया, कई लंबे टाइम से मेरे को क्रेडिट कार्ड लिमिट इंक्रीज़ का ऑफर आ ही नहीं रहा था। लास्ट से लास्ट मंथ मेरे को बैंक की तरफ से एक ईमेल आया कि आप अपना एम्प्लॉयमेंट स्टेटस चेंज कर सकते हैं, उसको अपग्रेड कर सकते हैं, क्योंकि जब मैंने बैंक अकाउंट ओपन कराया था तो मैंने उसमें स्टूडेंट डाला था, कभी लिमिट इंक्रीज़ का ऑफर नहीं आया। बट जैसे ही मैंने अपनी डिटेल्स को अपडेट किया, एक महीने के अंदर लिमिट इंक्रीज़ का ऑफर आ गया। So this is also a thing which can help you to get a credit limit increase offer on your account. तो आप अगर एम्प्लॉयड हैं और आपने जब अकाउंट ओपन कराया था उसमें स्टूडेंट डाला था, तो आप उसको अपडेट करा लीजिए, ऑफर्स आने लगेंगे। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा देखते रहना चाहते हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.